अगर यंग दमदार एक्शन स्टार्स की बात की जाए तो टाइगर श्रॉफ और विद्व चामवाल का नाम तो पक्का ही आता है ये जब जब अपनी आक्शन फिल्मों के साथ बॉक्स आफिस पर धांसू एंट्री मारते हैं तो इनके आक्शन सीन्स देख कर हर कोई हिरान रह जाता है जहां इस साल टाइगर श्रॉफ ने फिल्म वार के जरिये अपने आक्शन का दमखम दिखाया वहीं आज छेटर्स पर रिलीज हुई है विद्यू जामवाल की फिल्म कमांडो 3 इस फिल्म का फैंस को बड़ी ही बेस्तबरी से इंतजार था वहीं चलिए हम आपको हमारी इस रिपोर्ट के जरिये बताते हैं कि आखिर ये फिल्म आपके देखने लायक भी है या नहीं शुर्बात करते हैं फिल्म की कहानी से फिल्म में खुंकार आतंगवादी बुरा कंसारी यानी की गुर्शन देविया भारत में 9-11 की तरह घटना को अंजाम देना चाहता है और एक कमांडो करनवीर यानी की विद्यू जामवाद कैसे इस घटना को होने से रोकता है बस यही पुरी फिल्म में दिखाया गया है फिल्म में विद्यू जामवाद के अलावा अदा शर्मा ने इंस्पेक्टर भाबना रेडी का रूल निभाया है इसके लाबा फिल्म में आक्टर्स अंगीरा धार भी नज़र आईंगे हैं बता दें कि क्रिटिक्स की तरफ से इस फिल्म को मिक्स रिविविउस मिले हैं इससा कहना है कि फिल्म की काहानी बेहत ही कमजोर है जो कि फिल्म की सबसे बड़ी प्रॉबलम है हाला कि विद्योत जामवाल के action scenes वाके ही देखते बनते हैं वो आज के सबसे बड़े action star है जिस तरह से वो बड़े से बड़े stunt कर गुझरते हैं ऐसा लगता है इस तरह के stunt हर रोज करने के आदी है वहीं critics का ये भी कहना है कि अधित्य धाद का direction और भेचर हो सकता था फिल्म में special effects बहुत ही कमजोर है इतना ये नहीं critics का ये भी कहना है कि विद्योत के action वाकई देखने लायग है फिल्म की सारी कमयां वो अपने action से ठग देते हैं साथ ही अंगीरा और अदा के अक्शन्स भी तर्का लगाने का काम करते हैं बात करें स्टार्स की परफॉर्मिंस की तो विद्यो जामवाल ने अच्छा काम किया है वहीं अदा शर्मा का कॉमिक अंदास मज़ेदार है उनके और अंगीरा के अक्शन सीन भी शांदार है इसके अलावा गुर्षन देविया भी ठीक लगे हैं स्वन का म्यूजिक कुछ खास नहीं है ओवरॉल क्रिटिक्स का कहना है कि आपको अक्शन स्वन देखने का अगर शौक है तो आप ये स्वन देख सकते हैं बता दें कि क्रिटिक्स ने इस वर्म को तीन स्टार दिया है